वेल्कम टू माई चैनल आज मैं आप लोगों को अर्वी के पत्ति के पकोड़े का सब्जी बना के बताऊंगी जो कि बहुत ही टेश्टी बनती है तो आईए देखते हैं सब्जी में कौन-कौन सी सामगरी की हमें जरूरत होगी यह मैंने दो मीडियम साइज प्यास काट लिया है बारिक एक चोटा टमाटर धनिया पावडर हल्दी पावडर गरम मसाला लाज मिर्च पावडर चार चम्मच ओयल जिंजर गालिक पेश नमक स्वाद के अनुसार और अर्वी के पत्ते का पकोड़ा यह अर्वी के पत्ते का पकोड़ा मैंने पहले वीडियो बना चुकी हूँ जो कि हम कैसे बनाते हैं अब मैं आपको इसकी सब्जी बनाना बताऊंगी यह मैंने गैस पर कड़ाई चड़ा दिया इसमें ऑइल भी डाल दिया है आम हम पकोड़ो को सेलो फ्राई पहले कर लेंगे ऐसे दोनों तरफ हम लाल होने तक इसको फ्राई करेंगे यह दिखिए पकोड़े दोनों तरफ सीख चुके हैं आप इसको हम निकाल लेंगे अब उसी कड़ाई में डालेंगे ओल गरम हो चुका है अब उसमें डालेंगे जीरा प्यास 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 के साथ ही हम जिन्या गारलिक पेस्ट भी डाल देंगे और इसको ब्राउन होने तरफ भूलेंगे प्यास हलके से पक्तिके हैं और उसी में टमाटर डाल देंगे नमक डालेंगे और इसको कवर करके खोड़ देंगे नमक डालने से यह होगा प्यास टमाटर जल्दी से गल जाएगा तो आईए देखते हैं यह देखिए प्यास टमाटर पक्तिका है अब इसी में हम अपने सारे मसालों को डाल देंगे और इसको चला के एक बाद फिर कवर कर देंगे दो मिनट के लिए चेक करते हैं मसालों को यह देखिए प्यास टमाटर गल गया है अब मसाले भी हमारे पक्तिके हैं इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे पहले पानी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं और आपको ज्यादा ग्रेवी वाली चाहिए तो यह कम उसके साब से डाल सकते हैं अब इसको हमारे से ही धब कर वाल आने तक छोड़ देंगे कि देखते मसालों को कि ते देखिए मसालों में अच्छे से उबाल आ गया है अब इसको ऊंथ्वाड़ा गारा होने देंगे थोड़े दिर के लिए और ढग देंगे ताकि मसालों में गाड़ा पना जाए आए देखते हैं यह देखां मसाला बिल्कुल गाड़ा हो चुका है अब इसमें हम पपोड़े डाल देंगे और डालने के बास बस दो मिनट पकाएंगे क्योंकि हमारे पकोड़े पहले से ही पके हुए है इसको ज्यादा देर तक नहीं पकाएंगे बस दो मिनट पकाएंगे दो मिनट हो चुके हैं अब देखते हैं यह देखिए हमारी सबजी बनके विल्कुल तयार है अब मैं आपको इसको कटोरी में निकाल के दिखाती हुए यह देखिए अरूर की हमारी कितनी लाजबाब सबजी बनके तयार है आप अपने घरों में एक बार इसको जरूर ट्राइ कीजिए और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं आगे का वीडियो बना सकते हुए दो